OxygenOS 11.0.1.1 for the OnePlus 7T and OnePlus 7T Pro. Hello दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? आज आप लोगों का मेरी एक और नई वीडियो में स्वागत है। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं OnePlus 7T और OnePlus 7T Pro device के अगर आप यूज़र हैं तो आप लोगों को OxygenOS 11 का नया अपडेट 11.0.1.1 के नाम से देखने को मिलने लगा होगा। अगर अभी नहीं मिला है तो आपको 4 से 5 दिन का इंतज़ार करना होगा, आपको ये OTA update देखने को मिल जाएगा। या फिर आप ऑक्सीजन अपडेटर के द्वारा अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी आप इंक्रीमेंटल अपडेट को डाउनलोड करके अपडेट करा सकते हैं। परंतु ये जो रोल आउट पैकेज होता है उसमें आने में आपको 3 से 4 दिन का समय लग सकता है, क्योंकि ये जो पैकेज रोल आउट होता है उसमें मैनी डिवाइस ऑफ नंबर्स होते हैं, यानी कि एक साथ काफ़ी डिवाइस को अपडेट दिया जाता है, तो उनका सर्विस क्रैश ना हो जाए इस कारण से वो कुछ चुने हुए डिवाइसेस को पहले रखते हैं, उसके बाद कुछ और डिवाइसेस, कुछ और, इस तरीके से फेसेस में रोल आउट करते हैं। तो आप इंतज़ार कर लीजिए, आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि इस अपडेट में आप लोगों के लिए क्या कुछ आया है, Changelog में मेंशन किया गया है, साथ में मैंने यहाँ पर कितना कुछ प्रैक्टिकल किया इस अपडेट के साथ में, तो क्या कुछ मुझे देखने को इसका एक्सपीरियंस लगा है उसका भी मैं आपको रिव्यू शेयर करूंगा। तो ये रिव्यू जो है वो काफ़ी ज़्यादा डीप रिव्यू होने वाला है। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले बात करता हूँ इसके Changelog के बारे में, जो कि आपको देखने को मिल जाता है। Changelog के अंदर अब यहाँ पर थोड़ा सा एक चेंजअप किया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं System में आपको देखने को मिलता है इम्प्रूव the system fluency. अब यहाँ पर System इम्प्रूव शब्द नहीं दिया गया है, System फ्लुएंसी यूज किया गया है, जिससे कि लोगों को लगे कि यहाँ पर अपडेट में कुछ नया किया गया है। परंतु आपको मैं बता दूं ये एक मतलब थोड़ा सा चेंज कर देता है इस बात का, परंतु यहाँ पर इसके द्वारा System में ज़्यादा कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं हुए हैं, ना ही कुछ ज़्यादा अच्छा देखने को मिला है। साथ ही में इसमें आपको देखने को मिलता है fix the occasional issue that Google Fi SIM card can not accept incoming calls. ये फीचर्स आपको टी मोबाइल का देखने को मिल जाता है, जो कि अमेरिका और यूएस में वर्क करता है। ये जो फीचर्स है वो इंडिया में काम नहीं करता है, तो इसलिए इंडिया यूजर्स के लिए ये फीचर्स किसी भी काम का नहीं है। ये Changelog में यहाँ पर मेंशन किया गया, पता नहीं क्यों, क्योंकि इसका यूज यहाँ पर इंडिया में होने वाला नहीं है, क्योंकि आप चाहें तो विकीपीडिया पर सर्च कर सकते हैं, मैंने जैसे कि यहाँ पर सर्च किया। साथ ही में देखने को मिल जाता है अपडेट एंड सिक्योरिटी पेज 2021 में। तो ये यहाँ पर काफ़ी अच्छी कमाल की बात है कि आपको मई मंथ का सिक्योरिटी पेज लेवल देखने को मिल जाता है, जो कि सिक्योरिटी को काफ़ी ज़्यादा अपग्रेडेड रखता है। साथ ही मैं बात करूँ मैं Shelf के अंदर आपको improve the swiping experience of shelf. अब आपको Shelf के अंदर कुछ एक्सपीरियंस को इम्प्रूव किया गया है, जैसा कि अब आप देख सकते हैं, इसको आप एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं। साथ में गैलरी में आपको improve the loading speed of previewing pictures, इस बात की मैं बात करूं तो यहाँ पर गैलरी में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला है। साथ में आगे मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताऊंगा कि गैलरी में क्या कुछ देखने को मिल जाता है।
आगे बढ़ता हूँ, फ़ोन एप्लीकेशन में बात करूँ तो यहाँ पर fix the occasional issue that incoming call interface delay to display, ये चीज़ का इशू आपको थोड़ा सा देखने को मिल रहा था, मुझे भी मिला था कि यहाँ पर नंबर्स को हम लोग डाल कर देते थे, उसके कुछ समय बाद आपको यहाँ पर डिस्प्ले शो करती थी, या फिर आपकी जब इनकमिंग कॉल आ रही होती थी तब भी आपको जो रिंग है वो पहले आ जाती थी, उसके बाद में यहाँ पर स्क्रीन आती थी। तो ऐसा इशू था, उस चीज़ को फिक्स कर दिया गया है। साथ में fix the occasionally abnormal display issue when making a call, तो वही बात मैंने जो बताई आपको, जब आप कॉल को आप लगाते थे तो उस दौरान भी आपको ऐसा ही इशू देखने को मिला था, वो चीज़ भी फिक्स कर दी गई है। अब यहाँ पर इन्होंने एक नया शब्द यूज किया है, ये ओकेशनल। ओकेशनल क्या है, तो यहाँ पर इसका अर्थ कुछ डिक्शनरी में आप सर्च करेंगे यह निकल कर आता है। साथ में कैमरा के अंदर भी इन्होंने यही शब्द भरपूर मात्रा में यूज किया है। तो fix the occasional issue that the minor effect fails to work. यहाँ पर कभी-कभी जो कैमरा एप्लीकेशन है उसमें कुछ इफेक्ट होते थे वो सही से काम नहीं करते थे, मिरर इफेक्ट के दौरान उन चीज़ को फिक्स किया गया है। तो इन्होंने कुछ अच्छा करने की सोची, इनके साथ बुरा हुआ है। साथ में fix the abnormal issue with the camera when zooming in micro mode. अगर आप माइक्रो मोड का यूज करते हैं तो यहाँ पर ऐसा कुछ था जो चीज़ यहाँ पर फिक्स कर दी गई है। ये ऐसे फिक्सेस को लाते कहाँ से हैं जो हम लोगों को कभी ऐसे कुछ इशू देखने को मिलते भी नहीं है। सबसे ज़्यादा इशू जो हम लोगों को देखने को मिलते हैं उनको ये changelog में मेंशन ही नहीं करते हैं। ऐसा कहाँ से ये इशूज़ को ढूंढ कर लाते हैं, इनसे एक बार मिलकर के तो बात करना तो बनता है। आगे यहाँ पर fix the abnormal issue with some button when taking picture continuously in nightscape mode. अगर आप नाइटस्केप मोड में कभी-कभी आप पिक्चर को आप क्लिक कर रहे होते थे तो यहाँ पर जो कैप्चर का बटन है वो पुश नहीं होता था और कैप्चर होने में थोड़ा सा डिले होता था। ऐसे ऐसे इशू ये स्नैपड्रैगन 855 प्लस प्रोसेसर के साथ में देंगे, ऐसा सोच भी नहीं सकते हम लोग। इसी के साथ नेटवर्क के अंदर इम्प्रूव 4G network communication, यहाँ पर नेटवर्क को इम्प्रूव किया गया है 4G communication को। साथ में improve the stability of wifi connection, wifi connection में जिन लोगों को इशू हो रहा था उस चीज़ को भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। साथ ही में अब मैं आपसे बात करता हूँ क्या कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पर ढूंढी हैं। सबसे पहले आपको बता दूँ AOD का जो फीचर्स है जो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है वो मुझे उम्मीद है कि आपको जुलाई के अपडेट में शायद है देखने को मिले। अगर नहीं मिलता है तो आपको वो सितंबर अक्टूबर के अपडेट में देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर वो अभी बैटरी के इश्यूज़ को ही फिक्स नहीं कर पा रहे हैं तो AOD के फीचर्स को कहाँ से अवेलेबल कराएंगे, ये यहाँ पर पॉइंट को नोट करने वाली बात है। तो इसके लिए आप लोग थोड़ा सा संयम रखें। साथ में अब मैं बात करता हूँ मैंने यहाँ पर गैलरी में अपने एक्सपीरियंस से क्या कुछ चीज़ें देखनी हैं। तो गैलरी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो अपडेट है गैलरी का 11.0.1.1 वन जो अपडेट आया है उसके द्वारा गैलरी में इन्होंने बताया कि यहाँ पर स्लो लोडिंग की इशू को इन्होंने सॉल्व किया है, परंतु ऐसा कुछ मुझे देखने को नहीं मिला है। साथ में अगर आप फोटोज ऑप्शन देखेंगे तो वो यहाँ पर ऑलवेज रिमेंबर रहता है। आप यहाँ पर कलेक्शन या फिर स्टोरी मोड को ऑन करके अगर आप रिसेंट बार से ऐप को हटा देते हैं तो वो वापस से आप एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो वो स्टिल वापस से वहीं पर पहुंच जाता है फ़ोटोज मोड पर, जिसके कारण से आपको लगता है कि यहाँ पर जो डिले का इशू है वो सॉल्व हुआ है, स्पीड जो लोडिंग की है वो सॉल्व हुई है। परंतु अगर आप एकदम से जाएंगे आप अपने कलेक्शन के ऑप्शन पर, वहाँ पर देखेंगे वो लोडिंग हो रही होती है कुछ इस तरीके से। तो ऐसा जो इशू है वो अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है और इन्होंने एक और नया जो ये जो इशू है फ़ोटोज रिमेंबर ऑलवेज कर दिया है, उस चीज़ को भी इन्होंने कोई ऑप्शन नहीं दिया कि जिससे कि आप अपने अनुसार कलेक्शन या फिर स्टोरी क्या ऑप्शन को आप इनेबल करना चाहते हैं डिफ़ॉल्ट बाय, तो वो ऑप्शन अवेलेबल देखने को नहीं मिलता है। तो ये चीज़ इन्होंने एक और बग के रूप में हम लोगों के सामने प्रदर्शित कर दी है। साथ में OxygenOS 10 जो इतना ज़्यादा अच्छा चल रहा था उस पर जो गैलरी एप्लीकेशन की लोडिंग स्पीड थी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, वो स्पीड अब यहाँ पर OxygenOS 11 पर देखने को नहीं मिल रही है। साथ में डिलीटिंग स्पीड, अगर आप फोटोज या वीडियोज़ को आप डिलीट करते हैं तो वो स्पीड भी यहाँ पर स्लो है काफ़ी ज़्यादा। ऐसा ही इशू आपको फाइल मैनेजर में भी देखने को मिल जाता है। अगर आप कोई भी डेटा को आप डिलीट कर रहे होते हैं या फिर आप फाइल को आप कंप्रेस कर रहे होते हैं, कोई बड़ी फाइल साइज है उसमें यहाँ पर कंप्रेशन में थोड़ा सा ये ज़्यादा समय लेता है, तो ऐसा इशू यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। तो ये इशू यहाँ पर छोटे-छोटे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा फिक्स करने की आवश्यकता है, क्योंकि स्नैपड्रैगन 855 प्लस प्रोसेसर के साथ में ऐसी हरकतें देखने को मिलेंगी, ऐसी हरकत हम लोगों को नोकिया के कीपैड स्मार्टफोन पर भी देखने को नहीं मिलती हैं। ये एक जोक है, आप इस जोक को ज़्यादा कुछ आप कमेंट के रूप में मत लेना। आगे मैं बात करूं यहाँ पर गैलरी को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है, ये बात को वन प्लस वालों को नोट करने की आवश्यकता भी है। बात करूं मैं कैमरा एप्लीकेशन के बारे में, तो कैमरा एप्लीकेशन में मैंने यहाँ पर काफ़ी कुछ चीज़ें देखी हैं, परंतु इन्होंने तीन चीज़ें मेंशन की थी। परंतु मैं आपको बताऊं तो कैमरा एप्लीकेशन का जो वर्जन है वो अब अपडेट कर दिया गया है। पहले 6.4.47 था, परंतु अब 6.4.58 हो गया है। तो ये एक यहाँ पर अपडेट देखने को मिलता है, परंतु ये अपडेट आपको कितना खुश कर सकता है वो मैं आगे बताऊं। तो यहाँ पर स्लो मोशन में आपको एफ पी एस मोड अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। अब आप यहाँ पर एफ पी एस मोड को चेंज अप कर सकते हैं। इसी के साथ स्लो मोशन में अगर आप शूट करते हैं कोई भी वीडियोज़ को, उसके बाद आप उसे एडिट कर रहे होते हैं तो वहाँ पर आपको शुरुआती और लास्ट का जो पोर्शन है वो लैग के साथ में देखने को मिलता है और बीच का जो पोर्शन है स्लो मोशन में वो आपको स्मूथ देखने को मिलता है। परंतु यहाँ पर इन्हें थोड़ा सा इम्प्रूव करने की आवश्यकता है इसको भी, क्योंकि यहाँ पर जो लैग देखने को मिलता है वो लैग देखने को ना मिले, ऐसा कुछ करने की इन्हें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है।
साथ ही में अगर आप फ्रंट कैमरा से वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे होते तो इसमें आपको कोई भी क्वालिटी को चेंज करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसी के साथ नाइट मोड में यहाँ पर इम्प्रूवमेंट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। जैसा कि इन्होंने बताया कि इन्होंने कैप्चर बटन काम नहीं कर रहा था सही से, उसको यहाँ पर ठीक किया, परंतु यहाँ पर इम्प्रूवमेंट काफ़ी ज़्यादा होने की आवश्यकता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी आप नाइट स्केप बोर्ड में फ़ोटो को आप क्लिक करते हैं उसमें आपको जो रिजल्ट है वो एक्यूरेट देखने को नहीं मिलता है। उसमें जो कलर टिंट है वो ब्लू और पर्पल ज़्यादातर हो रहा है। इस चीज़ को भी इन्हें फिक्स करना चाहिए। साथ में इन्होंने एच डी आर मोड को अवेलेबल नहीं किया है। मैनुअली एच डी आर मोड यहाँ पर होना आवश्यक है, जो कि अभी भी देखने को नहीं मिलता है। साथ में यहाँ पर बाकी की चीज़ें कैमरा में बिल्कुल ही परफेक्टली काम कर रही हैं, कोई भी और इशू या ग्लिचेस मुझे देखने को नहीं मिला है। साथ में लैग और स्पीड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ऐप ओपनिंग टाइम है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इशू कर रहा है। जो ओपनिंग टाइम है वो थोड़ा सा फास्ट होना चाहिए। इसी के साथ वन प्लस बड्स को अगर आप कनेक्ट करते हैं तो उनकी जो साउंड है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाउन देखने को मिल रही है पहले की तुलना में, क्योंकि OxygenOS 10 या फिर OxygenOS 11 के जो पिछले बिल्ड थे उन पर मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतर साउंड मिल रही थी, परंतु इस अपडेट पर साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा डाउन हुई है। इसी के साथ नोटिफिकेशन साउंड की बात करूँ तो वो भी यहाँ पर डाउन देखने को मिल जाती है। अगर आप लॉक स्क्रीन को अनलॉक करते हैं या फिर लॉक करते हैं डिवाइस को और चार्जिंग पर लगाते हैं तब भी आपको इसकी जो साउंड है वो डाउन देखने को मिल जाती है। तो ऐसा भी नोटिफिकेशन साउंड में होता है, तो इस चीज़ को भी इन्हें फिक्स करने की ज़रूरत है। साथ ही मैं बात करूँ मैं गेमिंग और हीटिंग के बारे में, तो अगर आप गेमिंग प्ले कर रहे होते हैं तो गेमिंग अब इस समय मौसम है गर्मियों का, यानी कि गर्मियों में काफ़ी ज़्यादा हीटिंग होती है डिवाइस पर, तो वो टेम्परेचर पहले से ही काफ़ी ज़्यादा हीट कर जाता है। परंतु मैं यहाँ पर दो फैन के रूम में बैठ करके अपने मोबाइल पर सी ओ डी को जब प्ले करता हूं तो यहाँ पर मैंने देखा कि इसका जो टेम्परेचर है वो इतना ज़्यादा हाई ड्रेन पर जा रहा था, तो जिससे यहाँ पर डिवाइस हीट होता है। हीट होने के साथ में बैटरी काफ़ी ज़्यादा ड्रेन होती है। तो अगर आप इन समर कोई भी गेम प्ले कर रहे होते हैं जो कि हैवी गेम है, जैसे कि C O D, PUBG, free fire, तो इन तीनों ही गेम्स पर आपको काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेन का इशू देखने को मिलने वाला है। साथ में आपको ओवरऑल परफॉर्मेंस आपको लगभग 3 से 4 घंटे की ही देखने को मिलने वाली है। चाहे आप गेम्स को प्ले करें या फिर आप कुछ और नॉर्मल वर्क करें, आपको ज़्यादा से ज़्यादा 5 घंटे तक का बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। क्योंकि मैंने यहाँ पर गेम प्ले किया, वीडियो चलाई यूट्यूब पर और अमेजॉन प्राइम को यूज किया, सब कुछ यूज करने के बाद मुझे लगभग 3.5 घंटे का ही बैटरी टाइम देखने को मिला है। तो ये इतना कम बैटरी टाइम होना काफ़ी बुरी बात देखने को मिलती है, परंतु यहाँ पर इन्हें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की भी आवश्यकता है। साथ ही मैं डिस्प्ले के बारे में मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पर डिस्प्ले में आपको ग्रीन शेड देखने को मिल जाती है अगर आप विविड और नेचुरल मोड का यूज करते हैं। साथ में जो कलर है वो यहाँ पर फेडेड हो रहे हैं, तो इसको भी इन्हें फिक्स करने की आवश्यकता है। साथ में टच डिले का भी इशू देखने को मिलता है, जैसे कि OxygenOS 10 पर स्मूथ वर्क कर रहा था टच, परंतु उस तरीके का टच यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है। इसी के साथ अगर आप डिवाइस को अनलॉक कर रहे होते तो उस पर एम्बिएंट डिस्प्ले का जो एनिमेशन है वो थोड़ा सा लैग करता है, थोड़ा सा इशू करता है, उस चीज़ को भी फिक्स होना चाहिए। अब मैं आपसे बात करूं यहाँ पर क्या कुछ चीज़ें आपको मिसिंग देखने को जाती हैं। OnePlus lab still missing, battery need to optimize, battery को काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन की आवश्यकता है। और यहाँ पर अब क्या-क्या चीज़ें वर्किंग में हैं सही से, तो मैं यहाँ पर बाकी की चीज़ें जो भी अवेलेबल हैं आपको जो देखने को मिलती हैं वो सही से काम कर रही हैं और जो मैंने इशू बताए उनको छोड़ करके सभी कुछ सही से काम कर रहा है। बैटरी की बात करूँ तो यहाँ पर फास्ट चार्जिंग बिल्कुल ही सही से काम कर रही है और एवरीथिंग सब कुछ ठीक चल रहा है। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। इसके लिए आप हमारे वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें। साथ में अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत।